इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं क्यूपोला फर्नेस के बारे में क्यूपोला फर्नेस क्या है क्यूपोला फर्नेस को कंप्लीट समझने से पहले सबसे पहले बात करते हैं फर्नेस क्या है furnace basically एक प्रकार की बढ़ी जिससे अनुमान लगाया जा सकता है कि बढ़ी जिससे किसी material को गरम करते हैं उसको बोला जाता है बढ़ी ट्यूपोला से meaning क्या है ट्यूपोला से meaning है एक गुम्बज के आकार का जैसे पुराने टाइम में घरों के उपर जो रसोई घर होते थे उनके उपर चिमनिया बनाई जाते थी तो कुछ उसी परकार का complete है क्यूपोला फर्नेस अब mainly किस परपस से इसका यूज होता है mainly ferrous materials को उनके alloys को melt करने के लिए क्यूपोला फर्नेस का यूज किया जाता है इसके अलावा इसका जो main aim होता है main जो function होता क्यूपोला फर्नेस का वो big iron को cast iron में convert करने का होता है ये लगबग इनकी जो उचाई होती है वो 6 मीटर से लेकर के 11 मीटर तक ही होती है mainly ये diameter के 3 गुणा उचाई होती है जैसे diameter 1.5 से लेकर 13 फिट तक का इनका डाया होता है तो उसके लगबग 3 गुणा इनकी उचाई होती है ये mainly circular in section होते हैं means goal section के होते है cylindrical shape के होते हैं इसके अंबर जो outer section है बात करते हैं इसके main components की सबसे पहले इसके main components को समझेंगे कौन-कौन से component है कौन-कौन से इसमें zone होते हैं उसके बाद इसके working process की जो stages हैं उनके बारे में समझेंगे तो बात करते हैं कौन-कौन से इसके components हैं इसमें सबसे पहले outer section होता है ये आप इस red color type में देख सकते हैं आउटर सेक्शन, आउटर सेक्शन को सेल बोला जाता है, अब जो सेल है, उसका मेंली क्या फंक्शन होता है, सेल हीटों का बना रहता है, जिसके भार की तरफ, यहाँ पर मैल्ड स्टील की लाइनिंग्स लगी रहती है, या मैल्ड स्टील की सीट लगी रहती है, जिनको रीफ प्रेक्ट्री लाइनिंग्स क्यों बोला जाता है जो हीट को ज्यादा से ज्यादा रोक सके भार ना आने दे ताकि कम्प्लीट हीट का यूडिलाइजेशन हो सके यह जो बॉटम फेज है यहां पे सबसे पहले होती है प्रॉप अब प्रॉप का क्या फंक्शन होता है को रिमूव करना होता है तो उस केस में ड्रॉप डॉर को ओपन करने के लिए प्रॉप का यूज क्या जाता है तो एक प्रकार से प्रॉप समझे तो ड्रॉप डॉर की ओपनिंग और क्लोजिंग के लिए जिसका यूज होता है उसको बोला जाता है प्रॉप यहां पे इसके complete साइडों में यानि क्योंकि ये goal shape का होता है तो चारो तरफ complete गोलाकार में इसकी legs होती है जो lag है उनका main function क्या होता है complete जो structure है उसको hold करने का इनका legs का main function है complete जो structure है उसको hold करके रखें ड्रॉप doors का क्या function होता है drop doors का main function होता है जब cupola को close किया जाता है कि उपोला को close करने के बाद जब सभी जो impurities रहेंगी inside उन सब को remove करने के लिए और जो उपर sand का bed है इसकी repairing करने के लिए तो वहाँ पे drop doors का use किया जाता है तो drop doors की जब opening होगी तो यहां से impurities remove होगी जैसे close होगा तो इसके उपर जो sand का bed है इसको properly बनाया जाता है लगाया ज furnace के अंदर होता है और इसका main function क्या होता है इसका main function होता है जो molten metal होती है उस molten metal को remove करने का इसका main function होता है इसी लिए इसको taper बनाया जाता है यह main function होता है sand bed का sand bed से जस्ट थोड़ा सा ऊपर चलते हैं left side में होता है slag spout और जो right side है यह होता है tapping hall slag spout का tapping hall का जो function है वो दोनों का different different है क्योंकि जो tapping hall है इसका main function होता है molten metal को remove करना इसके बाद container लगाया जाता है और उस container में molten metal collect होती है molten metal जो है उसकी viscosity ज्यादा होती है वो भारी होती है किसी लिए यहाँ पे इस section को taper बनाया जाता है तो नीचे की तरफ से बहुत आसानी से taper hall की तरफ से वो remove होती है जबकि slag जो spout है as the name indicates slag अब slag क्या होती है वो impurities जब हमारी जो main metal है वो चूने के संपर्क में आती है कोग के संपर्क में आती है उसके बाद जो impurity बसती है वो remove करने के लिए slag spout बनाया गया इनका जो zone होता है वो होता है well zone अब well zone means quay जैसे आकार हुआ जो कि बिल्कुल गहरा सबसे नीचे का section क्योंकि ये लगबग जो इसकी उचाई है वो मैंने आपको बताया था 6 से 11 मिटर होती है तो यहां पर इसका जो सबसे bottom section है वो इसका quay है well है तो इस quay में molten metal आकर के collect होती है जब वो melt हो जाती है इसके बात चलते है next section पे next है two year opening अब two years क्या होते है एक प्रकार के air के pipe जहां से अंदर इस जो हमारा furnace है इस furnace के अंदर हवा को पहुंचाया जाता है तो हवा को पहुंचाने के लिए two years लगाए जाते है क्योंकि ये complete जो होता है ये wind box होता है इस wind box में blower के थू हवा function क्या करेगी oxygen प्रोवाइड करेगी को और को जब oxygen प्रोवाइड करेगी तो कोईला लगाता जलता रहेगा यह में फंक्शन करते हैं तू यह इसके बाद next section है वह चार्जिंग दोर का क्या function होता है charging दोर का में फंक्शन होता है यहां पे तीन चीजों की charging करना या दूसरे words में बात करें तो यहां से कोग को डालना, limestone को डालना और metal को डालना तो कि यह जो boiler है यहां पे जो इसका operator होगा जो person काम करेंगे जो workers काम करेंगे वो यहां से डालेगा सबसे पहले कोग तो कोईला लगाया जाता है कोईले के उपर फिर एक layer लगाई जाती है limestone की यानि लगाई जाती है तो यह लगाता लेयर बाई लेयर ओक, limestone और metal लगाया जाते है charging door के इस section तक यहां से charging door से यह सब वर्क होता है इसके जस्ट ऊपर की बात करते हैं यहां पर यह लगा हुआ है spark arrester, spark arrester का basic function क्या होता है जब इसके inside जो हमारा furnace है इसके inside जब वर्क होगा आग जलेगी तो इसके बाद धुआ बनेगी या बात करें तो एक प्रकार की gases create होंगी तो जो gases create होंगी उन gases के साथ में पतंगे भी आएंगे जैसा कि हम normally शादी ब्या में जो बठी होती है उन बठीयों में देखते हैं जैसा कि आप screen पे देख सकते हैं तो यहां से उस heat provide करते हैं तो ज्यादा से ज्यादा heat अंदर रहे इसलिए लगाए जाते हैं spark arrest यह side में जो आपको दिखाई दे रहें यह opening है gases के लिए means gases आसानी से remove हो सके जैसे हम संशान भूमी में देखते हैं जैसे हम पुराने टाइम में रसोई के ऊपर जब हम चिमनी बनाते थे तो में opening होती थी तो यहां पर आप screen पर इसको देख सकते हैं यहां से opening है यह gases की तो यह है इसके main components जिनका individually क्या function है अब बात करते हैं इनके zones की कि कौन-कौन सा zone क्या काम आता है सबसे पहले bottom phase में जैसा कि मैंने आपको बता है starting में well zone इसका कुआ है जहां पे molten metal नीचे आती है और वो molten metal नीचे आकरके tapping hole के through collect होती है दूसरी तरफ slag आता है और उस slag में से slag spout होता है slag spout में से slag remove होती है यह function होते है well zone के अंदर well zone जो है इसके just उपर होता है two air zone अब two air zone का basic function है जहां पे हवा दी जाती है जो furnace है उसको air provide की जाती है oxygen परपच से provide की जाती है जिससे आसानी से coke का धहन हो सके means coke आसानी से जल सके यह काम होता है two air zone में जो two air zone है इससे just उपर होता है combustion zone स्क्रीन पे आप देख सकते है combustion zone के बिल्कुल सामने है coke तो यहां पे जो coke है वो जलता है और जलने के दोरान सेम टाइम पे two years के थूरू हवा दी जाती है तो यहां से तो आई oxygen और दूसरा यहां से carbon के content इससे मिलकर के क्या बनेगी carbon dioxide और यहां पे complete क्या होगी heat produce होगी यह function होता है combustion zone का combustion zone जो है इससे just ऊपर थोड़ा रहता है यहां पे reducing zone reducing zone जिसको oxidizing zone भी बोला जाता है जिसमें carbon carbon dioxide दोनों मिलकर के क्या बनाएंगी monoxide यहां पे वो monoxide बनती है जिस्ट ऊपर थोड़ा सा reducing zone next है melting zone अब melting zone क्या है इसके just सामने screen पे आप देख सकते हैं जहां पे metal है तो metal का melt होना सबसे पहले bottom phase से heat मिलेगी यानि coilet से heat मिलेगी कोक से heat मिलेगी वो heat जाएगी फिर limestone को और उसके बाद जाएगी metal पे तो metal यहां पे melt होगी इसलिए इसका नाम होता है melting zone तो melting zone वो zone जिसमें हमने जो pig iron डाला है उस pig iron को melt करने के जो zone है वो होता है melting zone next zone है preheating zone जैसा कि इसका नेम है किसी चीज को पहले से ही heat करने वाला zone तो यहां से जब layer by layer coke होगा lamestone होगा metal होगा तो इस पे जो metal होगी उपर की तरफ उसको पहले से heat मिलेगी जब वो combustion zone में आएगी इससे meaning क्या है जाचे हम बठी पे देखते हैं आग जलाई तो आग की लप्टे काफी उपर और उससे भी काफी उपर तक हमें heat मैसूस होती है गर्मी मैसूस होती है तो same यहाँ पे भी जो heat रहेगी वो उपर तक transfer होगी तो जो metal उपर की तरफ रहेगी वो metal melt होने से पहले ही preheat हो जाएगी means heat उसको मिलेगी तो आसानी से यहाँ पर आकर के melt हो जाएगी लास्ट जोन है stack जोन अब stack जोन क्या होता है वो जोन जहाँ पर गैसी जाती है नीचे से जो carbon monoxide बनी carbon के साथ मिलके oxygen मिलके जो carbon dioxide मिली बनी उसके बाद फिर से mixing ओकर करके वो monoxide बनी और जब carbon monoxide बनी तो उसके बाद यहाँ पर top section में आएगी तो stack जोन वो जोन है जहाँ प पतंगे आएंगे तो वो section जिसमें gas और पतंगे हैं उसको बोला जाता है stack zone इसके बाद spar करिश्टर से वो arrest कर ले जाएंगे और गैसी जो है वो इस section से इस opening से remove हो जाएगी तो यह सभी individual zones का function है अब बात करते हैं इसके working process की जो various stages है वो कैसे होती है means इसकी working कैसे होती है पहले बात करते है preparation की तुपोला का preparation अब preparation से meaning क्या है जब भी हम इसको start करते हैं शुरुवात करते हैं furnace की तो सबसे पहले इसको prepare किया जाता है अब prepare में क्या क्या किया जाता है सबसे पहले doors की opening होती है और doors की opening करके जो भी कोई impurities हैं उन सभी impurities को remove किया जाता है bottom से इसके बाद वापस doors को close किया जता है, sand का जो bed है, उसको prepare किया जता है, sand के bed के साथ में, जो भी refractory lining से कोई खराब हुई है, तो उसकी repairing की जती है, preparation से meaning है, जब भी कोई काम start करना है हमें, तो उसको well prepare रखके start करें, जैसे हम घर बना रहे हैं, तो उसके लिए को raw material की जरूरत है, तो कीटे रख ली हमने, महाँ पर सिमेंट रख ली और बजरी ना हो, या करसर ना हो, तो उससे काम चलेगा नहीं, तो कहने का मतलब क्या है, कि इस क्यूपोला फरनेस को जब start करेंगे, तो सबसे पहले complete इसकी preparation करेंगे, preparation के बाद start करेंगे, firing से meaning है, कि इसको आग देंगे, अ गेम टाइम पर जलाने के बाद कुछ समय बाद हम यहां से charging स्टार्ट कर देते हैं, charging से meaning सबसे पहले उपर से koila डाला जाता है, यह कोक डाला जाता है, और कोक डाल करके उसको तपत लगने दी जाती है, फिर limestone डाला जाता है, यानि चूना डाला जाता है, और फिर metal डाली आला जाता है ताकि oxidation की problem से बचा जा सके और दूसरा साथ में जब चूने के साथ में metal आएगी क्योंकि यहां पर यह पिग आइरन है और हमें कास्ट आइरन में convert करना है तो एक प्रकार की impurity एपिग आइरन तो वो जो impurity बनेगी जो स्लैग बनेगी तो वो मीन स्लैग जो बनाएंगे बनाने के लिए हम यहां पर limestone को यूज करते हैं ताकि आसानी से फिर slag spout के दूँ उसको remove किया जासे यह basic function होता है limestone का चूने का next stage है soaking stage अब soaking stage कौन से stage होती है यूपोला furnace में soaking stage वो stage होती है जिसमें furnace जो है वो fully charge हो जाता है चार्ज होने के बाद जब वो slowly heat उपर की तरफ move करती है तो उसके बाद हम कुछ देर के लिए एर का जो blast है उसको रोक देते हैं एर के blast को set कर देते हैं लगबग 45 minutes के अराउंड ताकि यह properly जो heat continuously है वो चल रही है जिस हिसाब से वो चलती रहे तो यह एक period होता है soaking का period, soaking के period के बाद होती है air की opening अब air की opening से meaning है जो two years है उन two years से यहाँ पे लगाता हवा फेंकी जाती है यानि blowers से हवा आएगी और two years इसकी opening होगी तो यहाँ से लगाता हवा दी जाती है तो हवा देने से meaning है कि कोक को oxygen मिलेगी oxygen मिलेगा तो यह चिंगारी के रूप में लगातार भड़कता रहेगा इससे यहाँ पे heat बनी रहेगी और heat बन करके metal को आसानी से melt कर देगा इसके बाद होगी molten metal collection यह सब जब process होगा तो metal यहाँ से नीचे की तरफ आएगी क्योंकि metal heavy है और वो fully melt हो जाएगी, melt होने के बाद आएगी bottom section में, bottom section में आने के बाद tapping hall क के थ्रू, molten metal का हम collection कर लेंगे और slag spout के थ्रू दूसरी तरफ यानि left side में इसके slag remove हो जाएगी और last में फिर इसकी कर देंगे closing, अब closing में क्या करते हैं, जब operation complete हो जाता है उसके बाद metal की जो feeding है यानि charging दोर के थ्रू कोग की, lamb stone की metal की feeding उसको stop कर देते हैं, air की जो supply उस इसको remove कर लेते हैं, ताकि सभी impurities नीचे गिर जे, ये कारिये करते हैं हम जब cupola furnace की closing होती है, तो ये थे, cupola furnace basically क्या है, cupola furnace के जो जो component से उनका individual का क्या function है, कौन-कौन से इसमें john है, साथ ही में इसकी working stages कौन-कौन सी है, thank you.